Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, काफ़ी दिनों से बहुत सारे जो हमारे नए सब्सक्राइबर्स हैं वो मुझे बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर सलवार कटिंग करने का कोई आसान तरीका बताओ। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ किसी भी साइज़ की सलवार हो आप बहुत आसान तरीके से कटिंग कर सकते हो, वो भी मात्र दो मीटर कपड़े से। दो मीटर कपड़े से मैं आपको सलवार कटिंग करना सिखाने जा रहा हूँ और वो भी आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा कि अगर आप सलवार का घेर बड़ा करना चाहो तो बड़ा भी कर सकते हो। और फ्रेंड्स, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूँ, अगर आप स्टिचिंग का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि मेरे पास टोटल कपड़ा है कितना। ये देखिए, कपड़े को इस प्रकार से डबल तह में मैंने बिछा रखा है और इस प्रकार से कपड़ा देखेंगे तो आपको देखें सिर्फ ये दो मीटर कपड़ा है, ठीक है, यानी कि पूरा सौ सेंटीमीटर यहाँ पर आ रहा है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये दो मीटर कपड़ा है, इस प्रकार से डबल तह में बिछा रखा है। रही बात इसके अर्ज की, तो ये फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक इसका जो अर्ज है वो है चवालीस। जनरली तौर पे जो अर्ज आता है कपड़े का इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस, चवालीस के करीब आता है। तो सबसे पहले कपड़े को आपने इस प्रकार से बिछाना है, जैसे इसको मैंने बिछाया है, डबल है। अब इस कपड़े को आपने करना है फोर फोल्ड, ये देखिए इस प्रकार से। ये जो किनारी वाले हिस्से हैं ये आपको रखने उस तरफ, ठीक है, और जो बंद वाला भाग है वो आपको अपनी तरफ रख लेना है। कपड़े को इस प्रकार से बिछाने के बाद मैं आपको दोबारा बताता हूँ, मात्र दो मीटर कपड़ा है ये, और दो मीटर कपड़े में से देखिए खुली सलवार कैसे बनानी है। केवल तीन ही मेजरमेंट की ज़रूरत होती है। मेजरमेंट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। सलवार की जो लंबाई है फ्रेंड्स वो है सैंतीस, ठीक है। इसके बाद जरूरत पड़ती है मोहरी की। मोहरी इसकी रखेंगे हम चौदह इंच, ये होगी इसकी मोहरी। और इसके बाद जो तीसरा नाप होता है दोस्तों वो लेते हैं हिप का, क्योंकि हिप के नाप से ही हम जो है बेल्ट निकालते हैं। तो इसका जो हिप का नाप है फ्रेंड्स वो है इसका छत्तीस इंच। तीन नाप मैंने यहाँ पे लिख लिए हैं। अब इसके बाद आपको क्या करना है, कपड़े को इस प्रकार से बिछाने के बाद सबसे पहले जो मार्किंग आपको लगानी वो लगानी लंबाई की। तो किसी भी साइज की सलवार हो, लंबाई जैसे सैंतीस है तो ये देखिए इस प्रकार से आपको निशान लगाना है। ये देखिए सैंतीस कहाँ पर आ रहा है, सैंतीस आ रहा है, ये देखिए यहाँ थर्टी सेवन है और इस जगह पे मैंने एक निशान लगाया, ये हो गई इसकी फिक्स लंबाई, ठीक है। लेकिन इसमें हमने लगानी है बेल्ट। तो अब जो सबसे बेस्ट फार्मूला क्या है, किसी भी सलवार की जो भी लेंथ हो, जो भी लंबाई होती है, लंबाई का निशान लगाने के बाद आपको सिर्फ पाँच इंच कम करना है। सैंतीस इंच लंबाई है, इसमें से पाँच इंच कम कर देंगे। देखिए पाँच इंच पे एक मैंने निशान लगाया और इस निशान को बिल्कुल सीधा आपने इस प्रकार से एक स्केल की मदद से इसको बिल्कुल सीधा ड्रॉ कर लेना है। ये हो गई इसकी पाँच इंच लंबाई कम, ठीक है। अब पाँच इंच जो लंबाई हमने कम करी है इसको हम बेल्ट में एडजस्ट करेंगे, कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो इस निशान को लगाने के बाद लंबाई का निशान कंप्लीट हो चुका है। अब आते हैं इसकी मोहरी पर। मोहरी इसकी कितनी है, चौदह। तो चौदह का आधा कितना होता है, चौदह का आधा होता है सात। ये सात इंच पे एक निशान लगाना है।
और इसके बाद आपको इसमें लगभग ढाई इंच एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है। ये देखिए ढाई इंच आपको एक्स्ट्रा रखना है, ठीक है। चौदह इंच इसकी मोहरी है और ढाई इंच मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे इसके क्रोच एरिया की। आमतौर पर जब कोई सलवार हम बनाते हैं तो उसका जो आसन होता है ना, आसन आसन हम यहाँ से रखते हैं, वो रखते हैं हम साढ़े नौ या फिर दस इंच के करीब रख लेते हैं, ठीक है। इसमें मैं दस इंच पे एक निशान लगाऊंगा, ये मैंने दस इंच पे निशान लगा लिया है। अब इस निशान को, ठीक है, आपने इस वाले निशान से मिलाना होता है इस प्रकार से। देखें एक हल्की सी मैं लाइन ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ, ये देखें। और इस तरह से इस निशान पर अगर आप कटिंग करोगे तो आपकी सलवार कम घेर की बनेगी। लेकिन हमने दो मीटर कपड़े से ही ज़्यादा घेर के बनानी है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आसन तो आपका यहाँ से आपको दस इंच चाहिए, ठीक है, ये दस इंच पे निशान है, लेकिन आप कटिंग कर दोगे दस इंच आसन भी बन जाएगा, इधर से आपकी सलवार भी निकल जाएगी, इधर से बेल्ट भी निकल जाएगी, लेकिन हमें ज़्यादा घेर चाहिए, उसके लिए आपको क्या करना है, तो इसमें सबसे बेस्ट फार्मूला ये है कि ये जो निशान मैंने दस इंच पे लगाया, दस इंच के निशान को आपने थोड़ा नीचे सरकाना है। कितना नीचे सरकाना है आपको, उसको आना है चौदह इंच पर। ये देखिए चौदह इंच पे निशान लगाना है आपको, और इस निशान को आपने मिलाना है इस वाले निशान से, इस प्रकार से देखें, इसको मैंने इस प्रकार से मिला दिया है। जहाँ पर पहले ये सलवार कम घेर की बन रही थी, यानी कि इतना जो कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा निकल गया, पहले ये निशान यहाँ पर था, अब इसको मैंने नीचे सरकाया ना। अब इसमें क्या करना है, हमें यहाँ पर चाहिए कप, ये, अब आप सोचोगे इसका आसन बढ़ गया, लेकिन आसन में दस इंच चाहिए, तो अब दस इंच का आसन हमें कहाँ से निकालना है, इस जगह से। ये देखिए ये दस इंच देखिए कहाँ पर आ रहा है, दस इंच आ रहा है आपका इस जगह पर, ठीक है। ये दस इंच पे आपको एक निशान लगाना है और इस निशान को आपने इस प्रकार से सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। अब फ्रेंड्स इसकी करेंगे हम कटिंग, देखें कैसे। ये मैंने कटिंग कर दी और इधर से कटिंग करनी है। अब इसके बाद आपको ये जो पल्ले हैं ना, ये वाले, इन पल्लों को यहाँ पर रखना है इसके सामने, और इस प्रकार से दस इंच में जाके आपको उसको मिला लेना है। तो कुल मिला के यहाँ पर चार छोटी-छोटी कलियाँ आपको लगानी है इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो सलवार जो है हमारी थोड़ी पहले से खुली बन चुकी है। अगर ये मैं कलियाँ नहीं लगाता तो सलवार का घेर कम बनता, लेकिन यहाँ पे चार कलियाँ लगाने से सलवार का घेर थोड़ा बढ़ जाएगा। अब आप सोचोगे कि फ्रेंड्स इसमें ये बिल्कुल सीधी सीधी सलवार लग रही है, इसमें कलियाँ नहीं है, क्योंकि आमतौर पे सलवार में यहाँ पर भी कली होती है, यानी कि यहाँ पर जॉइंट होता है। अगर आप यहाँ पर जॉइंट लगाना चाहो तो वो भी लगा सकते हो। यहाँ से आपको दूरी रखनी है साढ़े छः इंच की, इस प्रकार से अगर आप लगाना चाहो तो, नहीं तो ऐसा कोई ज़रूरी भी नहीं है। ये देखिए इस प्रकार से एक सीधी लाइन ड्रॉ करते हैं साढ़े छः इंच पर, ये देखिए, और यहाँ से आपको इस प्रकार से कट कर लेना है।
इस चीज़ को दोस्तों बोलते हैं, ये देखिए बिल्कुल जैसे नॉर्मल सलवार है उस प्रकार से कटिंग हो चुकी है। ये इसके हो चुके हैं कुंदे, ये इसकी कलियां हो चुकी हैं चार, और चार कलियां मैंने आगे छोटी छोटी कट कर ली हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से देखिए सलवार की कटिंग लगभग हो चुकी है नीचे वाले पार्ट की। अब आते हैं ऊपर वाले पार्ट पर। ऊपर वाला पार्ट कौन सा होता है, वो होता है इसकी बेल्ट। तो ये देखिए दोस्तों, ये है इसकी बेल्ट। अब इसकी बेल्ट की कटिंग आपको कैसे करनी है, तो फ्रेंड्स हमें चाहिए टोटल जो तैयार लंबाई वो कितनी चाहिए, वो चाहिए हमें सैंतीस इंच। जब हम इसके पोंचे बनाएंगे तो देखिए आधा इंच जो है ना इस प्रकार से अंदर मार्जिन चला जाएगा जब इसके पोंचे अटैच हो जाएंगे। तो आधा इंच इधर से कम करते हैं पहले, ये आधा इंच कम कर लिया। अब हमें निशान लगाना है सैंतीस इंच पर, ये सैंतीस इंच यहाँ पर आ रहा है और आधा इंच इधर चला जाएगा जब इसकी बेल्ट लगाएंगे। तो ये देखिए इस प्रकार से बेल्ट रखता हूँ उसकी, ये देखिए। अब हमें टोटल लंबाई कितनी चाहिए, सैंतीस। तो इस प्रकार से आपको निशान लगाना है। सैंतीस इंच कहाँ पर आ रहा है, सैंतीस इंच आ रहा है इस जगह पर, ठीक है। और ऊपर से जो मार्जिन बच रहा है ना हमारा डेढ़ दो इंच का, ये हमारा फोल्ड हो जाएगा किसमें, इसका नेफे में। तो इस प्रकार से जो टोटल बेल्ट बनेगी कितनी बनेगी, आठ इंच की। और यहाँ पर आठ इंच ही कपड़ा हमारे पास बच रहा है। और आठ इंच कपड़ा इसलिए बच रहा है क्योंकि फिक्स दो मीटर में कटिंग करी है हमने और सैंतीस इंच की लंबाई आराम से निकल जाती है। अगर किसी की लंबाई थोड़ी ज़्यादा है, यानी कि उनतालीस है, चालीस है, बयालीस है, तो आपको सवा दो मीटर कपड़ा सफिशिएंट रहेगा। अब दोस्तों ये तो होगी इसकी बेल्ट की टोटल लंबाई आठ इंच, ठीक है। अब हमें इसमें क्या करना है कि बेल्ट की चौड़ाई रखनी कितनी है। तो सिंपल सा फार्मूला ये है कि हिप साइज छत्तीस है, ठीक है। तो छत्तीस का आपको करना है हाफ। छत्तीस का हाफ कितना होता है, छत्तीस का हाफ होता है अट्ठारह इंच। ये देखिए अट्ठारह इंच पे मैंने इस प्रकार से निशान लगाना है। ये बिल्कुल फिक्स साइज है हिप का, लेकिन बेल्ट जो हो थोड़ी लूज होती है तो इसमें चार इंच आपको एक्स्ट्रा रखना है इस प्रकार से, ठीक है। ये देखिए चार इंच जो है आपको एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है और इसको सीधा इस प्रकार से कट कर लेना है और इधर से भी आपको इसको अलग कर लेना है। ये देखें अब जब ये बेल्ट इसके साथ बनेगी ना इस प्रकार से, आधा इंच इधर बेल्ट का भी मार्जिन जाएगा, आधा इंच ये मार्जिन जाएगा, इस प्रकार से दो इंच इधर से ये फोल्ड हो जाएगा। अब इसकी जब आप लंबाई देखोगे तो तैयार जो लंबाई बनेगी बिल्कुल फिक्स सैंतीस इंच बनेगी। देखिए इस प्रकार से ये फिक्स लंबाई कितनी आ रही, थर्टी सेवन, ठीक है। तो इस प्रकार से सलवार की कटिंग हमारी हो चुकी है। रहा ये कपड़ा जो बचा हुआ है ये आपका पोंचे वगैरह में काम आ जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की एक छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने सलवार कटिंग करने का सबसे आसान और सरल तरीका आपको सिखाया है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.